हेलो दोस्तों, आपका FREE MP STUDY चैनल पर स्वागत है। इस वीडियो में हम कर रहे हैं कक्षा सातवीं की वर्कशीट जो कि माह मार्च की है, गणित विषय की, उसका पूरा हल इसमें हम देखने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए। तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया है, सही विकल्प चुनकर लिखिए, जिसमें दिया है प्रश्न में आठ घंटे एक दिन का कौन सा भाग है। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि चौबीस घंटे का दिन होता है, तो आठ घंटे जो है उसका एक बटे तीसरा हिस्सा होगा, क्योंकि आठ थ्री चौबीस, तो मतलब आठ जो है वो एक तीसरा हिस्सा होगा, तो यहाँ पर आ जाएगा एक बटे तीन। तो यहाँ पर एक बटे तीसरा हिस्सा हो जाएगा। बी नंबर का आंसर आप यहाँ पर लिख देंगे एक बटे तीस, ठीक है। इसके बाद में है दी गई आकृति में एक्स का मान होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आकृति है समकोण त्रिभुज है, तो हम जानते हैं समकोण त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, साठ और चालीस, ठीक है, साठ और चालीस हो जाएगा एक सौ बीस, और एक सौ अस्सी अंश होता है तो आपका कितना बचा यहाँ पर, एक सौ बीस में से साठ बचा, ठीक है, और यहाँ पर एक सौ बीस हो गया, यहाँ पर बचा साठ, और साठ को हम घटा देंगे कितने में से, तो ये रहा आपका दूसरा प्रश्न जिसमें दिया है दी गई आकृति में एक्स का मान होगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज के तीनों कोणों का मान एक सौ अस्सी अंश होता है। तो यहाँ पर चालीस है एक का मान, एक का मान है कितना साठ, तो हो जाएगा दोनों का सौ, और यहाँ पर बचेगा अब अस्सी। तो अगर इसका अस्सी हो गया तो हम जानते हैं कि सीधी रेखा का कोण का मान कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश। तो अगर हम अस्सी को घटा देते हैं एक सौ अस्सी में से तो हमारा बचता है सौ, तो सौ इस अधिक कोण का मान निकल आएगा। तो एक्स का मान कितना हो जाएगा सौ डिग्री, ठीक है, मतलब कि सौ अंश। यहाँ पर ये आ जाएगा आपका सौ। तो यहाँ पर आपके लिए सी वाला आंसर भर देना है सौ। इसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पर तीसरे प्रश्न में है संख्या सत्रह को दर्शाने वाले मिलान चिन्ह है। तो हम जानते हैं कि जो चार कटी हुई लाइनें होती हैं वो पाँच का संकेत होती हैं, और सिंगल सिंगल लाइन जो है वो एक का मतलब एक की काउंटिंग में आती है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सत्रह के लिए, ये पाँच हो गया, ये पाँच हो गया, ये पाँच हो गया, तो पाँच थ्री पंद्रह होगा ये, और दो ये, तो होगा कितने सत्रह। तो ये डी नंबर का आ जाएगा आपका सही आंसर। इसके लिए यहाँ पर आप भर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके लिए कट लगा देनी है तीन बार, चार चार लाइन लिख के, और फिर इसके बाद में दो लिख देना है। ये हो जाएगा आपका डी नंबर का आंसर। इसके बाद आता है आपका अगला प्रश्न चौथा। तो यहाँ पर प्रश्न है किसी आयतकार खेत के चारों ओर बाड़ लगाने के लिए आवश्यक तार की लंबाई को कहते हैं। तो वो लंबाई हमारी परिमाप कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका बी नंबर का आंसर सही आ जाएगा, वो परिमाप कहलाता है। तो यहाँ पर आप परिमाप लिख देंगे बी नंबर का, ठीक है। फिर आपका अगला प्रश्न है एक पंद्रह मीटर लंबी सीढ़ी भूमि से बारह मीटर ऊंचाई पर स्थित से खिड़की तक पहुंचती है, दीवार से सीढ़ी के पैर की दूरी है। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपके लिए ये दूरी बताई है पंद्रह, ये बताइए बारह, तो ये बतानी है आपके लिए कितनी है। तो यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय का हम प्रयोग करते हैं तो हम इसका वर्ग करेंगे और इसका वर्ग करेंगे, ठीक है, मतलब कि कर्ण का और लंब का वर्ग करके हम आधार का निकाल लेते हैं। तो इसका एक सौ पच्चीस हो जाएगा और एक सौ एक सौ चवालीस हो जाएगा, तो घटा देंगे तो कितना बचेगा आपका इक्यासी, और इस प्रकार से आपका यहाँ पर नौ आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसका हम अगर रूट निकालते हैं तो तो यहाँ पर नौ मीटर हो जाएगी ये दूरी, ठीक है, ये हमारी नौ मीटर दूरी आ जाएगी। फिर इसके बाद में है आपका अगला प्रश्न जिसमें दिया गया है, फिर आता है आपका प्रश्न नंबर दो जिसमें दिया है बताइए दो छायांकित भाग मिलकर वृत्त के कितने भाग को निरूपित करेंगे। तो यहाँ पर एक छायांकित भाग ये है और एक ये है, अगर हम दोनों को मिला देते हैं तो इस प्रकार से आपका दोनों साइड के छायांकित भाग हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इतना सारा भर देंगे आप, ये आपका दोनों का योग करने पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस चित्र के लिए भर देंगे तो यहाँ पर आपका ये आंसर में आ जाएगा। इसके बाद देखते हैं, मतलब अगर इसको भरेंगे कैसे तो ये दो बटे आपका चार हो जाएगा, ठीक है। मतलब इसे एक बटे दो भी कह सकते हैं, एक बटे दो हिस्सा हो जाएगा, क्योंकि एक बटे चार ये है, एक बटे चार ये है, तो ये दो बटे चार मतलब एक बटे दो आ जाएगा, ठीक है, इसकी एरिया। इसके बाद में एक विद्यार्थी तीन क्रमगत क्रमागत दिनों में क्रमशः चार घंटे, पाँच घंटे और तीन घंटे पढ़ता है, उसके प्रतिदिन पढ़ने का औसत समय क्या है। तो हम औसत कैसे निकालते हैं, तीनों को टोटल करेंगे और तीन से भाग दे देंगे, मतलब एक दो तीन, तीन संख्या तीन से भाग दे देंगे। तो यहाँ पर चार प्लस पाँच प्लस करेंगे तीन, और इसमें हम तीन से भाग देते हैं, जितनी संख्या है एक दो तीन संख्या है तो तीन से भाग दे देंगे, तो इसका टोटल आ जाएगा हमारा बारह, बारह बटे हो जाएगा तीन, और तो इसका औसत आ जाएगा चार, तो मतलब हम लिख देंगे चार घंटे इसका औसत समय आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका उत्तर था। आप देखते हैं अगला प्रश्न। तो आता है आपका प्रश्न नंबर तीन जिसमें दिया है नीचे दिए गए प्रश्नों को निर्देश अनुसार हल कीजिए। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर एक पढ़ लेंगे आप। तो उसका पहला प्रश्न है आ नंबर में विद्या ने कितना पानी पिया, तो वो पिया था दो लीटर, ठीक है। इसके बाद में आता है आपका बा नंबर का प्रश्न, पानी की कुल मात्रा का कितना भाग प्रताप ने पिया, तो यहाँ पर उसने तीन बटे पाँच भाग पिया था। इसको आंसर में आप लिख देंगे, ये दोनों आपके उत्तर हैं, ये दोनों प्रश्न हैं, ठीक है। फिर आता है आपका अगला प्रश्न उसी का, चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबा एक रेखा खंड खींचिए और उसका लंब समद्विभाजक लिखिए। तो यहाँ पर चार दशमलव देखो पाँच सेंटीमीटर का हमने एक क्या है लंब खींचा और उसका समद्विभाजक मतलब उसके बीच में से एक रेखा खींचनी है जिसे हम समद्विभाजक लंब कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर का होगा। इस प्रकार से आपके लिए क्षेत्र में भर देना है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आता है जिसमें लिखा है नीचे बनी आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो यहाँ पर है एक खाने का क्षेत्रफल एक वर्ग मीटर, ठीक है, एक वर्ग इकाई। तो यहाँ पर देखिए कितने हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर हो गया ये टोटल सोलह। तो ये कितना हो जाएगा आपका सोलह वर्ग इकाई। तो यहाँ पर आपके लिए सोलह वर्ग इकाई इसका क्षेत्रफल निकाल लेना है, मतलब सोलह वर्ग इकाई इसका क्या हो जाएगी एरिया या क्षेत्रफल, ठीक है।
तो ये सोलह वर्ग, सोलह खाने हैं आपके तो सोलह वर्ग इकाई हो जाएगा क्योंकि एक खाने का एक वर्ग इकाई है। इस प्रकार से इसका आंसर आ जाएगा। फिर देखते हैं आपका अगला प्रश्न है। तो वर्ष उन्नीस सौ अंठावन, अंठानवे से 2002 के बीच एक फैक्ट्री द्वारा निर्मित साइकिलों की संख्या निम्नलिखित सारणी द्वारा दर्शाई गई है। इसकी, इस सारणी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्न को उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर सारणी को ध्यान से देखेंगे, फिर नीचे दिए गए प्रश्न को उत्तर लिखेंगे। तो पूछा है किस बार सबसे अधिक संख्या में साइकिलें निर्मित की गई। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप 2002 में 1200 साइकिलें निर्मित हुई। तो यहाँ पर लिख देंगे 2002। इसके बाद आता है दूसरा प्रश्न है, वर्ष उन्नीस से वर्ष 2002 के बीच कितनी, कुल कितनी साइकिलें निर्मित की गई वह कि सबसे अधिक एवं सबसे कम साइकिलों की संख्या का अंतर क्या है? तो यहाँ पर हम सबका टोटल करते हैं, मतलब कि 2000 मतलब उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर 2002 तक की, तो ये हमारी छियालीस सौ साइकिलें आती हैं, ठीक है। तो ये कुल हो जाएंगी छियालीस सौ साइकिलें और इनका अंतर बताना है सबसे कम और सबसे ज़्यादा का। तो सबसे कम है हमारी कितनी, छः सौ, मतलब सॉरी आठ सौ, और हाँ मतलब छः सौ है सबसे कम, ये दो उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। सबसे कम हो जाएंगे आपकी छः सौ और सबसे ज़्यादा हो जाएंगे आपकी बारह सौ। तो अगर हम इनका अंतर निकालते हैं तो आ जाता है छः सौ, ठीक है। तो बारह सौ माइनस सबसे ज़्यादा थी, माइनस आ जाएगा सबसे कम छः सौ, तो बराबर जो इसका अंतर आएगा वो आएगा आपका छः सौ। तो इस छः सौ साइकिल हो जाएंगी अंतर में, ठीक है, साइकिलें। तो यहाँ पर हमने सबसे ज़्यादा और सबसे कम साइकिलों का अंतर निकाल लिया तो छः सौ आ गया। इसी प्रकार से अब देखते हैं आपके अगला प्रश्न दिया है कि छायांकित भाग को निरूपित करने वाली भिन्न का नाम बताइए। तो यहाँ पर देख रहे हैं कितने खाने हैं, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, मतलब कि दस खाने ये रहे और ये तीन में छायांकित है तो हम लिख देंगे तीन बटे दस, ठीक है। तो ये तीन बटे दस आ जाएगा क्योंकि तीन छायांकित है और दस में से तीन छायांकित है, ठीक है। तो तीन बटे दस आ जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न नंबर चार है आपका, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। तो यहाँ पर है किसी स्कूल की एक विशेष कक्षा के लिए दिए गए आलेख को देखकर निम्न प्रश्न को उत्तर देनी है। तो यहाँ पर पैमाना दिखाया गया है, यहाँ पर विद्यालयों की विद्यार्थियों की संख्या दिखाई गई है, यहाँ पर वर्ष दिखाया गया है। तो यहाँ पर देखिए आलेख का पैमाना क्या है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पैमाना दिखाया गया था, पैमाना एक इकाई लंबाई बराबर दस विद्यार्थी। तो इसी प्रकार से हमने यहाँ पर लिख दिया है पैमाना एक इकाई लंबाई बराबर दस विद्यार्थी। फिर दूसरा प्रश्न है आपका, वर्ष 2002 में कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है। तो यहाँ पर 2002 में देखनी है आपके लिए, ये रहा 2002। तो इसके लिए देखते हैं कहाँ तक जाता है, ये जाता है यहाँ, इसका बराबर में आने वाला 50, ठीक है। तो ये रही आपकी 50, 50 विद्यार्थी थी, थी 50 विद्यार्थी थे, ठीक है। फिर वर्ष 2003 में विद्यार्थियों की संख्या वर्ष 2000 के विद्यार्थियों की संख्या से कितनी अधिक है। तो आपके लिए 2003 में दो हज़ार दो, दो हज़ार दो मतलब 2000 और 2003 में विद्यार्थियों की संख्या के बीच का अंतर बताना है। तो यहाँ पर देखिए 2000 में कितनी है आपकी 30 और 2003 में कितनी है आपकी 60। तो यहाँ पर इनका जो अंतर आएगा वो हो जाएगा 30 अधिक हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर 30 अधिक है। तो इस प्रकार से इसका उत्तर था। देखते हैं अगला प्रश्न।
तो यहाँ पर फिर आपका अगला प्रश्न है कि एक सेब को मतलब कि बराबर भागों में बांटा गया और मुझे तीन मतलब दो भाग और मेरे भाई को एक भाग मिला, तो हम दोनों को सेब का कुल कितना भाग मिला? तो अगर एक को दो मिले और एक को एक भाग मिला तो हम दोनों का टोटल कर देते हैं तो तीन बटे चार भाग हो जाएगा, क्योंकि चार बराबर भाग किए गए थे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे हम दोनों को सेब का कुल तीन बटे चार भाग मिला। इसके बाद आता है आपका प्रश्न पांचवा कि एक मेज के ऊपरी पृष्ठ की लंबाई मतलब कि जो माप है दो मीटर गुणित एक सौ पचास सेंटीमीटर है, तो मेज के पृष्ठ का भाग क्षेत्रफल वर्ग मीटर में ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर इस प्रकार से इसका सॉल्यूशन होगा कि मेज के ऊपरी पृष्ठ का माप बराबर दो मीटर गुणित डेढ़ सौ सेंटीमीटर। फिर जो आएगा कि हम चूँकि जानते हैं कि सौ सेंटीमीटर इक्वल टू एक मीटर होता है और जो डेढ़ सौ सेंटीमीटर हो जाएगा वो वन पॉइंट फाइव मीटर लिखा जाएगा। तो होता है पृष्ठ की माप जो है इन दोनों का हम गुणा कर देंगे, दो मीटर गुणित वन पॉइंट फाइव मीटर, तो आ जाएगा आपका तीस वर्ग मीटर, ठीक है। तो यहाँ पर तीस वर्ग मीटर इसका उत्तर हो जाएगा। और फिर देखते हैं आपका अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छह में दिया है आकृति देखकर लिखिए। यहाँ पर आकृति देखकर उसके नाम बताने हैं कि कौन सी जगह पर क्या है। तो ये ओ जो है हमारा वो क्या आ जाएगा उत्तर में, ए नंबर का है, केंद्र है ये ओ, ठीक है। तो यहाँ पर बताना है आपके लिए जैसे डी और ई क्या है, तो डी और ई है जी तो यहाँ पर बता दिया है व्यास है बी सी, तो यहाँ पर ये व्यास हो जाएगा बी सी, ठीक है, त्रिज्या का दोगुना होता है। और यहाँ पर त्रिज्या खंड आ जाएगा ए सी, ठीक है, तो ये हो जाएगा ए सी, ये त्रिज्या खंड हो जाएगा ऐसे इस प्रकार से बनाए त्रिज्या से लेकर। फिर इसके बाद में त्रिज्या क्या हो जाएगी, जैसे ओ ए हो जाएगी और ओ बी हो जाएगी और ओ सी हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपकी त्रिज्या होती हैं। तो आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपके लिए वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें, साथ में हमारे चैनल के लिए सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.